भारतिय टीम के पूर्व क्रिकेटर और टीम इंडिया के पूर्व कोच रह चुके अंशुमान गायकवाड का 71 साल की उमर में निधन हो गया है वो लंबे समय से ब्लड कैंसर से जूज रहे थे और हाली में कपिल देओं ने उनके लिए मदद का हाथ बढ़ाया था साथी BCCI ने भी अंशुमान गायकवाड के इलाज के लिए एक करोड रुपए देने का एलान किया था आपको बता दें अंशुमान गायकवाड ने भारतिय टीम के लिए 1974 में डेब्यू किया था उन्होंने भारत के लिए 40 टेस्ट और 15 वंडे मैच खेले थे अंशुमान गायकवाड को उनके डिफेंसिव बैटिंग की वज़े से 1970 के दशक में दा ग्रेट वाल कहा जाता था